Hello friends, मैं संतोष कुमार digitalkstar में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये हमारा ग्यारहवां मॉड्यूल चल रहा है और इस मॉड्यूल्स में हमने तीन वीडियोस कंप्लीट कर लिया है। आई होप कि आप लोग भी ये तीनों वीडियोस अच्छा से कंप्लीट किए होंगे। फ्रेंड, इस तीनों वीडियोस के अलावा एक वीडियोस और है जो आप लोगों को देखना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, how to make google ad account, इसको भी देख लीजिए। फ्रेंड, इसके साथ साथ आप लोगों को कीवर्ड प्लानर भी देखना होगा। कीवर्ड प्लानर भी आप लोग अच्छा से सीखते जाइए, ठीक है, क्योंकि ये google ad account का ही सब पार्ट है, तो आप इसको भी अच्छा से सीखिए। ये मॉड्यूल्स बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये आपके बिजनेस के लिए या आप जहाँ जॉब कर रहे हैं उसके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि फ्रेंड्स चाहे आप कितना भी सर्विस अच्छा प्रोवाइड करते हैं या अच्छा प्रोडक्ट देते हैं उससे डिपेंड नहीं है। डिपेंड ये है कि आप तो अच्छा सर्विस प्रोवाइड करते हैं, बट आपके सर्विस के बारे में या आपके प्रोडक्ट के बारे में लोग जानते हैं या नहीं, इस पे डिपेंड करता है। अच्छा सर्विस प्रोवाइड ही कर देंगे प्रोडक्ट और आपके सर्विस के प्रोडक्ट के बारे में लोग नहीं जानेंगे तो आप सक्सेस नहीं हो पाइएगा। उसके लिए इम्पोर्टेंट है ऐड चलाना। आप ऑर्गेनिक तरीके से ज़्यादा लोगों के पास नहीं पहुंच सकते, एक ऐड ही है जिससे आप बहुत सारे लोगों के पास एक दिन में ही पहुंच सकते हैं। तो फ्रेंड, आपके लिए ऐड बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए जितने भी टाइप का ऐड है सारे ऐड को मैं डिटेल में एक एक करके आपको बताऊंगा। फ्रेंड, आपको किसी भी पॉइंट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा। अगर किसी पॉइंट में आपको प्रॉब्लम भी आता है तो आप कमेंट कीजिए या Whatsapp पे मैसेज कीजिए, मैं हर कुछ आपको डिटेल में सॉल्व कर दूंगा और जो भी डाउट होगा आप लोग अच्छा से समझ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको दो पॉइंट बताने वाला हूं कि paid reach क्या होता है और organic reach क्या होता है। तो बने रहिए हमारे साथ, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Let the darkness take control.
Friends, अभी आप लोग ऐड मॉड्यूल्स पढ़ रहे हैं तो आप लोगों के लिए दो पॉइंट जाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक है organic reach एंड एक है paid reach. ये organic reach हुआ एंड ये है paid reach. अब organic reach क्या होता है और paid reach क्या होता है, इसको डिटेल में समझते हैं। देखिए, organic reach क्या होता है। Organic reach is the number of people who have seen your post through unpaid distribution. That means आप जो पोस्ट किए किसी भी प्लेटफॉर्म पे तो कितने लोगों ने देखा, थ्रू अनपेड डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब आप उस पोस्ट में एक भी रुपए नहीं लगाए, उस पोस्ट को ऐड नहीं लगाए, ऐड में कोई भी पैसे आप लोग नहीं लगाए, तो अनपेड तरीके से कितने लोगों ने उस पोस्ट को देखा तो उसी को बोलते हैं organic reach. The benefits of organic reach is that you can publish post for free. Organic reach का मतलब हुआ कि पोस्ट को फ्री में पब्लिश करना, ठीक है। जैसे आप facebook पे मैं ले जाके आपको दिखाता हूँ कि देखिए ये facebook है और यहाँ पे देखिए मैं एक वीडियो यहाँ पे पोस्ट किया हूँ long tail keyword and short tail keyword. तो यहाँ पे देखिए 1 पीपल रीच्ड, 4 इंगेजमेंट, 3 शेयर्स, कितने लाइक्स आए, कितने कमेंट्स आए। दैट मीन्स हम एक भी रुपए जब किसी पोस्ट पे नहीं खर्च करते हैं और वो पोस्ट कितने लोगों के पास पहुंचता है तो उसी को बोलते हैं organic reach, ठीक है। organic reach का डायरेक्ट मतलब ये होता है कि हम उस पोस्ट में एक भी रुपए खर्च नहीं किए और उस पोस्ट को कितने लोगों ने देखा उसी को बोलते हैं organic reach. अब फ्रेंड्स मैं आपको paid reach के बारे में बताता हूँ। paid reach क्या होता है? Paid reach is the number of people who have seen your post through paid distribution. जब आप कोई भी पोस्ट पब्लिश किए तो वो ऑर्गेनिक तरीके से कितने लोग देखा, ठीक है। अब उस पर ज़्यादा लाइक कमेंट्स शेयर सब नहीं आ रहे, आपको बहुत सारे लोगों के पास पहुंचाना है तो ऑर्गेनिक से संभव नहीं है, तो आपको उस पोस्ट में पैसे डालना पड़ेंगे। दैट मीन्स गूगल को पैसे डालना पड़ेगा और बोलना पड़ेगा कि मुझे इसका ऐड चलाना है, इस पोस्ट को बहुत सारे लोगों के पास पहुंचाओ, बहुत सारा like comment share, that means seen बहुत ज़्यादा लाओ, रीच लाओ, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पे कितना रीच है, एक रीच है, तो आपको बहुत सारा रीच चाहिए, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको पैसे पेड करना होगा। तो जब आप पैसे पेड करके कुछ भी पब्लिश करते हैं, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा पीपल रीच एंगेजमेंट शेयर लाते हैं पैसे पेड करके, तो उसी को बोलते हैं paid reach, ठीक है। जब आप ऐड चलाते हैं तो उसी को बोलते हैं paid reach. Paid reach is the number of people people who have seen your post through paid distribution. Paid distribution से कितने लोगों ने आपके पोस्ट को देखा। They will often display user term sponsored on term. जब आप पेड तरीके से रीच बढ़ाना चाहेंगे तो आपका जो पोस्ट होगा उस पे स्पॉन्सर लिखा हुआ आएगा, ठीक है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मैं facebook पे जाऊंगा और अब इस होम पेज पे आऊँगा और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये सब जो है ये organic reach है, जो कुछ भी है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये paid reach है। paid reach कैसे है तो देखिए यहाँ पे जो paid reach होगा उस पे स्पॉन्सर्ड लिखा होगा, तो आप समझ गए ये organic reach है। देखिए ये organic reach है तो यहाँ पे देखिए स्पॉन्सर्ड नहीं लिखा रहा है और ये paid reach, पेड पोस्ट है, ठीक है। ये पेड करके ज़्यादा से ज़्यादा रीच बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए स्पॉन्सर्ड है, ये गूगल को पैसा दिया और इसको बहुत ज़्यादा रीच चाहिए, तो इसका रीच देखिए खास लाइक नहीं है, रीच रीच इसको नहीं दिखाई देगा क्योंकि जिसका पोस्ट है उसी को रीच दिखाई देगा, तो सिर्फ लाइक्स कमेंट्स शेयर दिखाई देगा। तो यहाँ पे देखिए फोर लाइक्स है। तो I hope friends आप लोग organic reach and paid reach अच्छा से समझ गए होंगे। अगर इस दोनों पॉइंट में कोई भी डाउट है, डाउट तो नहीं होगा, बहुत ही इजी टर्म है। ऑर्गेनिक मीन्स बिना पेड तरीके से कितने लोगों ने देखा, और पेड मीन्स होता है पैसे लगा के कितने लोगों के पास पहुंचा और कितने लोगों ने देखा, इसी को organic reach and paid reach कहते हैं। तो फ्रेंड्स बने रहिए नेक्स्ट वीडियो के लिए और पढ़ते रहिए, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।